कन्याकुमारी से चली राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा पर भाजपा लगातार हमले कर रही है। दिन प्रतिदिन ये हमले तेज होते जा रहे हैं और ऐसा लगता है कि यात्रा और विवादों का चोली दामन का साथ है। विवाद भी नए से नया दिलचस्प, मनोरंजन भी और भरपूर जानकारी भी। पहले आए गुलाम नबी आजाद, जिन्होंने यात्रा शुरू होने से पहले कांग्रेस को अलविदा कहते हुए आरोप लगाया कि राहुल गांधी अभी मैच्योर नहीं हैं और इनके फैसले ड्राइवर कर रहे हैं। साथ ही उन्होंने सलाह दी कि भारत जोड़ो यात्रा से पहले कांग्रेस जोड़ो यात्रा निकालें तो बेहतर होगा। इस तरह अपनी प्यार भरी सीख देकर जी ट्वेंटी थ्री के मुखिया अलविदा कह गए। फिर आया भाजपा का आईटी सेल। राहुल गांधी की टी शर्ट पर नजर गई और झट से वायरल होने लगा कि महँगाई के विरोध में निकले राहुल गांधी इकतालीस हजार दो सौ सत्तावन रुपए की टी शर्ट पहनकर निकले हैं। अब राहुल गांधी तो नए जमाने के गांधी ठहरे। आप उम्मीद लगाएँ कि धोती लंगोट पहनकर पुराने महात्मा गांधी की तरह राहुल गांधी निकलेंगे। अगर ऐसा होगा तो सोचिए राहुल गांधी इस समय कैसे लगेंगे। क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जनसभाओं में साधारण कपड़ों में निकलते हैं? बाकायदा उनका चेहरा संवारने के वीडियो वायरल होते हैं। फिर भाजपा राहुल गांधी पर कोई और इल्जाम लगा देती तो ज्यादा अच्छा होता। भाजपा के पास क्या यही इल्जाम बचा? खुद लाखों रुपए के सूट पहनते हैं हमारे प्रधानमंत्री, उसको लेकर तो आज तक कोई बात भाजपा ने नहीं की। अब सामने आई है स्मृति ईरानी। दन दनाती हुई वीडियो में कह रही हैं कि कन्याकुमारी से भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत में स्वामी विवेकानंद को याद नहीं किया गया। इसके जवाब में स्मृति ईरानी के वीडियो के साथ कांग्रेस आईटी सेल ने राहुल गांधी का स्वामी विवेकानंद की प्रतिमा पर शीश नवाते और परिक्रमा करते वीडियो अटैच कर पूछा कि स्मृति जी क्या हुआ है आपको? सत्ता के नशे में सच में भूल ही गई है सब कुछ। राहुल गांधी तो स्वामी विवेकानंद को नमन कर रहे हैं और आप सरसराहट झूठ बोल रही हैं। आपकी मर्यादा है या फिर नहीं? कांग्रेस आईटी सेल ने स्मृति ईरानी पर निशाना साधते हुए कहा कि आप केंद्रीय मंत्री हैं और ठीक है, आपने अमेठी में चुनौती देकर राहुल गांधी को पराजित कर दिया, लेकिन आज तो आप झूठ बोलकर पराजित हो रही है। इतना बड़ा झूठ बोलने की आखिर स्मृति ईरानी को आवश्यकता क्या पड़ी? भाजपा नेतृत्व को खुश करने के लिए कोई और इल्जाम लगाया होता तो ज्यादा बेहतर होता। ये झूठ का सहारा क्यों लिया गया, ये तो समझ से परे है। कोई स्मृति ईरानी से पूछो अमेठी कब कब जाती हैं वे, कितना बदल दिया अमेठी उन्होंने। अगर अमेठी का चेहरा बदला गया है तो ये जनता को बताया जाए। स्मृति ईरानी वैसे लोग भी आपको ढूंढ रहे हैं कि कांग्रेस शासनकाल में रसोई गैस सिलेंडर की मात्र पांच रुपए कीमत बढ़ने पर जिस स्मृति ईरानी ने आसमान सर पर उठा लिया था और पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह को चूड़ियां तक भेजने की घोषणा की थी, अब तो रसोई गैस सिलेंडर एक हजार से भी ऊपर कीमत का हो गया। अब जनता इंतजार कर रही है कि स्मृति ईरानी चूड़ियां लेकर आएंगी और जनता का कष्ट दूर करेंगी। अब स्मृति ईरानी सत्ता का सुख भोग रही है और सत्ता सुख में आम आदमी के दुख दर्द ना कभी सुनाई देते हैं और ना ही दिखाई देते हैं, क्योंकि सत्ता सुख में आंखें और कान सुनना और देखना बंद कर देते हैं। चलिए कम से कम कन्याकुमारी का राहुल गांधी वाला वीडियो तो भाजपा को और स्मृति ईरानी को अब दिख गया होगा। ANV News के लिए कमलेश भारतीय की ये खास रिपोर्ट।